एक लंबी सांस लीजिए आपकी हर सांस यानि लगभग एक लीटर हवा जिसमें लाखों गरोडों मॉलेक्यूल्स या अनू पृत्वी के जन्द से लेकर अब तक आपका इंतजार कर रहे हैं हम अपनी दिन चर्या में भूल जाते हैं कि हम कितने छोटे हैं कि हम एक खूंते पत्थर पर क्षण भर के नेवासी हैं और मातर पंदरा करोड किलोमीटर दूर आग का एक गोला जिसकी सते पचपन सो डिक्री पर जल रही है हमारी हर उर्चा का स्तरोथ है हम भूल जाते हैं कि पृत्वी की सते से मातर कुछ ही किलोमीटर दूर अंतरिक्ष का खालीपन शुरू हो जाता है इस खालीपन में हर वो चीज़ जिसे हम सामानने मानते हैं खत्म हो जाती है और शुरू हो जाता है एक ऐसा माध्यम जो पूरे ब्रहमान को जोड़ता है इस माध्यम की भीशन कैद से मृत्यों तक कोई अजादी नहीं और शायद मृत्यों के बाद भी नहीं बनुष्य ने इस माध्यम में आधोने कुपकरनों से जहां भी देखा वहां कठोर विसवोटर घटनाओं के लक्षन पाए इसी तरह की गटनाओं ने हमारे सौर्य मंडल को जन दिया और यहां शुरू ही हमारी कहानी मनुष्य हजारों सालों से सोचता रहा कि पृत्वी ब्रह्मान के बिलकुल पीच में है और पहली नजर में बिना अंतरिक्ष की गटनाओं का रिकॉर्ड रखे शायद यही निश्करश निकालना संभव भी था कि चांद और सितारे सभी हमारे उपर पृत्वी के चकर काटते हैं संभावना है कि सन 1610 में ग्यालियो के टेलिसकोप द्वारा निरीक्षन से पहले किसी ने यह सोचा तक नहीं होगा कि एक दिन यह साबित हो जाएगा कि पृत्वी सूर्य के चकर काटते हैं ना कि सूर्य और अन्य सितारे पृत्वी के आज की दिन चर्या में तो हमारे पास आस्मान की और गौर से देखने का वक्त और धहर्य नहीं है पर हमारे पूरवज इसी धर्ती पर एक ऐसे वक्त पर जी रहे थे जहां रौंकते खड़े कर देने वाले दृश्य आम तोर पर हर रात देखने को मिलते थे पिछली कुछ सदियों में दुनिया की लगभग हर सरकार के अग्यानी रविये के कारण ना सिर्फ हवा का प्रदूशन बढ़ता गया पर एक नए किसम का प्रदूशन भी बढ़ता गया जिसके बारे में आपने शायद ही सुना होगा ये है रौश्णी का प्रदूशन रौश्णी का प्रदूशन तब सामने आता है जब सूरज ढ़ने के बाद आस्मान खाली होने के बावजूद अंतरिक्ष को देख पाना या मुश्किल हो या संभव यानि आस्मान में या तो कुछ ही तारे हो या वो भी नहीं बड़े शहरों में ज्यादा घर और ज्यादा बड़ी संभावना की रौश्णी जमीन के बजाए वातावरन को रौशन करे बिजली का आविशकार हमारी आधुनिक दुनिया की नीव है जैसे जैसे इसका प्रयोग बढ़ता गया वैसे वैसे धीरे धीरे हमारा संभर्क रात के आस्मान से और इसी तरह पूरे ब्रह्मान से कट गया आज भी अगर आप किसी ऐसे पहाड पर या किसी भी ऐसे स्थान पर जाएं, जहां अबादी कम होने के चलते, रोशनी का प्रदूशन भी कम है, तो आप पाएंगे की नंगी आंखों से हमारी गालक्सी, यानि दुद्वा मासागर को देखना संभव है। ये एक ऐसा नजारा है, जो हमारे पूरवजों के जीवन का एक एहम हिस्सा था। हमारी अपनी आँखों की अंधेरे में देख पाने की ख्शमता एक छोटी सी सीमा में हिस्से मट जाती है, और रोशनी का प्रदूशन इसे और सीमित कर देता है। ब्रह्मान में हमारा महत्व क्या है? क्या हम अकेले हैं? हम कहां से आए? हमारी प्रजाती और ग्रह की अन्य प्रजातियों का भविश्य क्या है? हम अपनी और इनकी रक्षा करने के लिए क्या कदम उठाएं? हमारा रात के आस्मान से और इसी तरह पूरे ब्रह्मान से रिष्टा तूटने के बाद ये सवाल सोचने की ख्षमता भी हमने कुछ हद तक हो दी हैं। और यही सवाल तो हैं, जिने पूछने और सोचने से हम मनुश्य बनते हैं। यही सवाल हमें मानवता का रास्ता दिखाते हैं। अगर आप आस्मान की ओर देखते हैं और हर रात सिर्फ खाली बन पाते हैं, चाहे वो हवा के प्रदूशन की वज़ज़ से हो या फिर रोश्नी के प्रदूशन की वज़ज़ से, एक तरह से आपका एक अधिकार छिन गया है। हर इंसान को हग है रात के आस्मान को गहराई से परकने का और अपनी खुद की जिन्दगी के महत्व को और गहराई से समझने का। इस बात के भरपूर सबूत हैं कि करोडों सालों की evolution के चलते हम एक single-celled organism से एक आधुनिक प्रजाती में धीरे धीरे परिवर्दित हुए। हम जिन्दगी जीते हैं एक सेकंड प्रतीस सेकंड की रफदार से। सुनने में अजीब लगता है पर विज्ञान हमें साहस देता है ऐसी चीजों को समझने का जो हमारी शारीरिक क्षमताओं से बाहर हैं। sensors चैसे camera की chips या फिर TV में remote की signal प्रापत करने वाले infrared sensors तक वक्त की इसuckles से हम से ज्यादा मुक्त है। camera अगर 1 सिकंड में 1 सिकंड से कम का material शूट करता है तो उसे playback करते हुए हम सही रफदार पर चलाकर रिकॉर्ड किये हुए पलों को तेजी से परिवर्तित होता देख सकते हैं इसे कहते हैं टाइम लाप्स साटलाइट से लिए हुई दशक और लंबी तस्वीरों को तेजी से बदलता देख कई चीजे साफ हो जाते हैं मानवी अनुभव बहुत सीमित है पूरी दुनिया का हर देश एक दूसरे से जुड़ा हुआ है हमारी भाषाएं, संस्कृति और नाकरिक्ता भले ही अलग हो पर हमारा वातावरन एक ही है आधुनिक दुनिया का लगबग हर रिस्सा इसी नई सोच से प्रेरित है cause and effect यानि कारण और प्रभाव इस से पहले कि हम sensors और computers का एजाद कर सकते मनुश्य को लाखों साल अंधेरे का सामना करना पड़ा पर विज्ञानिक विचारधारा इतनी सरल है कि आधुनिक टेकनोलोजी के बिना भी कई हस्तियां सिर्फ अपने मन के बल से इतनी प्रगती दे गई कि उनका नाम इतिहास के पन्नों पर स्वर्ण नक्षरों में छपा हुआ है 18 सदी में न्यूटन ने एक पत्रगार से गुफ्तगू के दोरान इलान किया कि सन 1606 में एक सेब को पेर से नीचे गरता देख उन्हें ये एसास हुआ कि पूरे ब्रह्मांड में गुरुतवा करशन का एक एक एकी करिद बल है जिसके कारण सेब पेर से नीचे गरता है प्रित्वी चांद को अपनी और खींचती है और सूर्य प्रित्वी को अपनी और यदि ये सच है कि उन्हें वाकिए सेब को पेर से गरता देखिया अनुभूती हुई या नहीं यह जानना तो संभव नहीं है पर ये जरूर कहा जा सकता है कि उन्होंने उन्हीं चीज़ों को देखते हुए जो उन्हें पहले करोडों लोग देख चुके थे ऐसे विचार ना सिर्फ सोचे बलकि साबित भी किये जो उन्हें से पहले पूरी मानवता के ग्यात इतिहास में और कोई नहीं कर पाए न्यूटन के विचार उस समय के लिए करांतिकारी थे उन्होंने प्राकृतिक घटनाओं को अनुभव किया और विज्ञान का इस्तमाल करके उनके कारण और उनकी प्रकृतिको स्पष्ट रूप से समझा और समझाया प्राइट समर उन्हें स्पेसक्राफट वोयजर वन और टू लिफ्टेद आफ रम केप कनावरल अटाप टाइटन सेंटार राकेट्स न्यूटन और उनके बाद के हज़ारों साइंटिस्ट के काम के बाद अद्भुताविशकार संभव हुए नासा ने वर्ष 1977 में वोयजर सीरीज लाँच की और आज ये मनुष्य के दवारा बनाई गई सबसे दुरलब और दूर स्थित वस्तुए हैं ये हमसे 22 अरब किलोमीटर दूर हैं ये इतनी दूर हैं कि आम तोर पर इतनी बड़ी संख्याओं का महत्व हम अच्छे से समझने तक की क्षमता नहीं रखते वॉयजर सीरीज ने हमें बाहरी ग्रहों यानि जूपिटर, साटर्न, यूरेनिस और नेप्चिन को करीब से देखने का मौका दिया इनका मिशन था जूपिटर और साटर्न का अध्यायम और मिशन की अब्दी थी केवल पांच साथ परन्तु ये दोनों ब्रोब्स आज भी डेटा बेज रहे हैं लॉंच के 42 साल बाद जूपिटर को हम सभियों से टेलिसकोब के जरीए देख रहे थे पर 70 के दशक में वॉयजर ने जूपिटर को करीब से देखकर इस बात की पुष्टी कर दी कि Great Red Spot यानि विशाल लाल धबा दरसल एक तुफान है ये तुफान लगबग प्रित्वी जितना बड़ा है और सेंकडो सालों से कायम है अश्चर्य की बाद तो ये है कि जूपिटर की भी यूरेनस और साटर्न की तरह रिंग्स या छले हैं जो आम तोर पर बाकी दुनों की तुन्ना में इतने पतले और विरल हैं कि जूपिटर की चित्रकारी और फोटोग्रफी में इन्हें दर्शाना सार्थक नहीं है जीवन कठिन है विग्ञान और विग्ञान से प्रेरिज जीवन, जीवन से ज्यादा कठिन नहीं अग्ञानी सोच जाहर तोर पर आपकी जिन्दगी में महंगी पड़ेगी, ये बात निश्चित है ध्यान अगर धर्म और दुश्मनों में बाट दिया जाए, तो सड़की क्यों तूटी है और धुआ असमान में क्यों चाया है ये सवाल अपने आप समाज वैद मानना शुरू कर देगा विज्ञान से प्रेरिट सोच पूरे ब्रहमान को रोशन कर सकती है हमएं अपनी सोच में विज्ञान को शामिल करने की ज़ूरत है पर इस नई सोच को हम कहां से शुरू करें शुरू से शुरू करते हैं झाल झाल झाल